लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें अपडेट्स करें । कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो चलो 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 आट रोड और लगाने चलो हरी अप चलो समलोग जोगे कंचीनयोग वाट टो वाट चलो चलो अवारी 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 आप क्वार्ट जल्दी करो हाँ लडश भूंगी दळान है पास्ट जाए निचार रखो याँ पेटा कैसा है तू तो माँ बस पर स्क्रास मां तो क्यों रहा है अरे मां दौड़ रहा था इस लिए मां ट्रेनिंग में ऐसा होता है तो सुन रहा है न देखो इस हब रही चत्थी नहीं आये क्या चिट्थी लिखने के लिए भी तुम्हारे पास वक्त नहीं है मा मैं अभी जाकर चिटी लिखता हूँ अब एक अच्छी लड़की देखकर इसका ब्या कर दे घर में बहुत आएगी हाँ आइडिया बुरा नहीं है लेकिन कहीं हमारे साहबजादे ही ये काम न कर गुजरे मैं अपने बेटे को अच्छी तरह जानती हूँ वह किसी लड़की पर लट्टू होने वाइला नहीं है तो लड़की दो उस पर लट्टू होचकती है क्या है ये क्या है इतनी बड़ी गारी नहीं दिखती इतना बड़ा पिछले दो सालों से रेस आरती आ रही हूं इस बार सबको पीछे जोड़ाई थी कितने ब्राइट चांसे इस बार तुम लोगों की वज़े से मैं रेस आर जाऊंगी देखिए हम लोगों को मालूम नहीं था कि आप शाट आप तुम लोग बीच सड़क पर साइकलों पर क् कुछ चल सकता है आप रोहिए मत मैं करता हूं कुछ चलो अटिए गाड़ी खड़े से निकलेगी कैसे आप अपना समान तो उतारिए इसक्यूज मी ये सामा नहीं मेरी फ्रेंड है निकी आज जो भी है इन दिक्की शिक्की जो भी है उतारिए इसे रेस जीतने है कि नहीं आपने उतर तू नीचे बोलो फिर चलो भाई प्रेस हारी गए निकी शॉप शॉप अब क्या फाइदा सब कुछ तो हो गया है मैं यह रेस हार चुकी हूं सब लोग कितना आगे निकल गया है और यह सब तुम लोगों की वजह से हुआ है तो आप यह रेस जीतना चाहती है हां आपका की शॉप कुछ। कख जोह कुछ। वाप नाफ ए करता है एक रिस अपने को पिर यद्टा प्रशों पे प्रों कर दूछ अप भाप इप प्रों को प्रों को प्रों को मुभारक हो अब आप ये रेस जीत गई हैं बागी लोग काफी पीछे रह गए अब आप जा सकते हैं मुझे है रोमा आप खड़ी क्यों है अरे यहां से जाहिए नहीं तो आप रेस चीतिंग यहां से जाहिए यहां से अरे रित्व अब तुझे क्या बताओं इस रेस ने मेरी जिंदगी में ही हलचल मचा दी है बहुत गरबढ हो गई है मेरे साथ उसका चेहरा मेरे दिल और दिमाख से निकलता ही नहीं है एक ही मुलाकात में नजाने कैसा रिष्ठा बना लिया है उसने ओ मेरे यारा करके इशारा ओ मेरे यारा करके इशारा पहली नजर में दिल चुराया आपने दिल चुराया आपने दिल चुराया आपने एसे अच्छानक तुमने छुआ था ना जाने क्या क्या होने लगा था लगने लगे थे रंगों के मेले मेरा तो होश खोने लगा था जागी ता मन्ना बदला नजारा पहनी नजर में दिल चुराया आपने दिल चुराया आपने दिल चुराया आपने दिल चुराया आपने कितनी हस्ती हो, कितनी जवा हो, कैसे बताओ, तुमको सुबा से, जिसको पिच्चा हो, आशिक बना दो, जातू करी, ये सिखी है कहां से, यू मुस्कुरा के, जाने बहारा, पहली नजल में, दिल चुराया आपनी, दिल चुराया आपनी, ओ मेरे यारा करके इशारा पहली नसल में दिल चुडाया आपने अब बंद करो यह सब पांडे साब दिल्ली से आ गये हैं अरे दिल्ली से थके आरे आये हैं अराम फर्माएंगे कमर सीधी करेंगे बागी को बत्ते दो सर वो मैं कौन्छा गेल खेल रहे थे वो सर वो दैला पकड़ अच्छा खेल है मैं भी बहुत खेला करता था मेरा दैला कभी पकड़ में नहीं आता था बैठो बैठो एक वक्त था कि ताश पर मेरे हाथ बहुत सेट थे आज बहुत सालों के बाद ताश पकड़ी है मैंने हाथ में अच्छा ये बताओ ताश में कितने एक्के होते हैं देवा सर चार एक्के होते हैं नहीं इसमें पांच्वाएक कभी होता है कि आप लोग इस तरह के देख रहे हैं मेरी तरफ पांच्वाएक का होता है क्यों निलेश सर मैं निकाल कर दिखाता हूँ पांचवाएक का आप लोग तो बहुत परिशान हो गए शायद इसलिए कि मैं आप लोगों को पांचवाएक का कहां से दिखाऊंगा लेकिन आप लोगों को परिशान होने की कोई जुरूरत नहीं है मैं आपको पांचमा एक का दिखाई नहीं सकता क्योंकि एक दाश में पांचमा एक का होता ही नहीं है ये बात आप बखु भी जानते थे फिर भी मेरी बात को काटने की हिम्मत क्यों नहीं की आप लोगों ने सामने बैठा आदमी कोई भी हो किसी भी ओते का हो अगर वो गलत बात कह रहा है तो गलत है सच्चाई को पूरे विश्वास के साथ बोलने की हिम्मत रखो और ये तफ्री, मौजमस्ती इन सब से अलग करो खुद को आप लोग जिस मकाम पर खड़े हैं वहां से जिन्दगी के फैसले तैह होते हैं अब मैं कोई भी ऐसी हरकत जो अनुसाशन के खिलाफ है परदाश नहीं करूँगा आप लोग अपने दिल और दिमाग को पूरी तरह से ट्रेनिंग में लगाए यू केट देट? सर्थ अल बलड़ी जोकर्स अवरी चलताओ, जलताओ arch overcome अरिया चलो,चलो,चलो जल्दी करो six seconds पो,geht अल्दिगी जल्दिगीजे चल्द करो आपको वान्ने, अडलेल जात्रीका संदे, समतिका! आप लोग मुंबई जा रहे हैं, वहाँ एलेक्शन के सेक्यूरिटी एरेंजमेंट्स करने के लिए, आपको अपने सीनियर आफिसर्स की मदद करनी है, ये बात तो आज किसी से छिपी नहीं है, कि जुनाओ के दौरान, हर शेहर में कुछ हिंसात्मक घटनाए घटती हैं, इसलिए सुरक्षा के लिहाज से कुछ खास इंतजामात किये जाते हैं, हमारा लक्ष, गुंडा ताक्तों पर काबू पाना, और आम जन्ता की जान और माल की हिफाज़त, हर दिन आपको सीनियर आफिसर्स की तरफ से कामकाश दिये जाएंगे, और उस काम को आपने उनी की ह विदायत के मताबिक सर इंजाम देना है, हो सकता है कि कभी हालात ऐसे हो जाएं, कि आपको हत्यार भी दिये जाएं, उस हलत में उन हत्यारों को कब, कैसे और कहां इस्तमाल करना है, आपको बराबर बताया जाएगा, और हाँ, वहाँ एडिशनल आफिसर के तोर पर मेरी भी पोस्टिंग होने वाली है, कुछी दिनों में मैं आप लोगों को वहाँ जॉइन करूँगा, मैं जानता हूँ, कि आप लोग इस अकेटमी को बहुत मिस्स करोगे, और मैं, आप सब लोगों को, यू आल ब्लेडी जोकर्स, आप यहाँ क्यों आए हैं, इसके बारे में मिस्टर पांडर ने आपको बताया ही होगा, यहाँ के ड्यूटी आफिसर्स को समझना, उनकी हिदायतों पर अमल करना, यही आपका काम है, आपके सीनियर्स, डिबार्टमेंट के तौर तरीकों को बहतर जानते हैं, तज़र बेकार हैं, इसलिए आपको बिना किसी शक्स सवाल के, उनके ओर्डर्स को एक्सेप्ट करना है, आप क्या चाहते हैं, आप क्या सोचते हैं, ये बात, ट्रेनिंग लेते हुए आपके दिल और दिमाग में बिलकुल नहीं होनी चाहिए, यहां करीब 20 दिनों की ट्रेनिंग है आपकी, इस दोरान भूलकर किसी से भी ऐसी कोई हरकत होती है, जो के अरुशासम के खिलाफ हो, तो अपने नुकसान का जिम्मेरदार वो खुद होगा, कल एक क्वाटर में नौ बजे रिपोर्ट करना है, कितने बजे? नौ बजे सर, नौ बजे, अच्छा, तो तुम देवलाली से हो, जी, भाई देवलाली से तो हमारा भी रिष्टा है, वहां बाजु में नंगावा पेजे राइस मिले न, वो मेरे मावा के बेटे की है, तो तैयार हो जाओ, बहुत डाट फरकार सुननी पड़ेगी मेरी, क्योंकि अमें तुम्हारा सि इनियर ही नहीं, विष्टेडार भी हो, अल्राइट, थैंक यू, विजे, तुम, यहां, बॉम्बे में, मैं तो सोच भी नहीं सकती थी, देखिए आपको गलत फैमी हूई है, मेरा नाम विजे नहीं है, मैं अनिल हूँ, अनिल सिना, मजाक मत करो, तुम्हें पता नहीं में विजे, मताग बॉत हो गया, लोग देख रहे हैं, तो लोग तो देखेंगी, क्योंकि आप बाते ऐसी करते हो, आप मुझे बार-बार विजे कहरे हो, जबकि मैं अनिल सिना हूँ, अरे, मैं आपको जानता तक नहीं, आपसे मिला तक नहीं हूँ, मैं, ओ, शाट अप, तु आपको गलत फेमी हूई हो, आपके विजे की शेकल मुझे से मिलती हो, अनिल, को होने बेंक से तेरा यार, इस्क्यूज मी, हाँ, हाँ, मैं अनिल बोल रहा हूँ, हाँ, हाँ, एक काम कीजे, आप ड्राफ टेपॉजिट कर दीजिए, ठीक है, मैं मैंनेजर से बात कर लेता ह ठीक है, ओके, ए। के हाँ, ठीक है, आप यानिल है, आपी मिस्टर अनिल से ना है, नम सौरी, आप रेस जीत गय थे उसन, पैल मिल गया होगा, गोल्ड मिला होगा, गोल्ड, मेरी बात तो सुनो, मैं तो मजाग कर रहा था, सुनो तो सहही रोमा, तू प्यार करेगी मुझसे रफ्ता रफ्ता तू प्यार करेगी मुझसे रफ्ता रफ्ता तू जाने जाएगा मुझको तू माने जाएगा मुझको रफ्ता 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 तू जानने जाएगा मुझको रफ्ता रफ्ता जाने बहार दिल में उतार मैं हूँ तेरा दिवाना आजा करीब मेरे नसीब क्या कर लेगा समाना तहती है ये मेरी बेरुकिं जूती है ये तेरी आशकी इनकार करेगी मुझसे इक्रार करेगी मुझसे इजिहार करेगी मुझसे रफ्ता रफ्ता तू जाने जाएगा तो रफ्ता रफ्ता आखें है लाल जहरा गुलाल उफ तौबा का बला है शोला बतन है तेरा अगर तो दिल पर भी दिल जला है माना मीना तेरी बातना आओ मीना तेरे साथ में अख्चार करेगी मुझसे इक्रार करेगी मुझसे इजिहार करेगी मुझसे रफ्ता रफ्ता तू प्यार करेगी मुझसे इजिए जिए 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 ज है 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 चलता है क्यों दे रहे उतार है चल आपको पर लगाना यह तुमनों को रही है चलती कैसे है रहे चाहिए कि तीन घंटे तक बैठा रहा कंटाल गया शादी में गया था वो इन्हें ता सिगर दे यह लफड़ा क्या है हाँ सक्सेन एक काम था तुम से कपास्वारी के प्लोट पर घंणा बिल्डर्स जो प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं उसकी एनोसे के लिए तुने लटका कर रखा ह है उन्हें कि पेपर्स मैंने यहीं मंगवा लिये हैं कि साइन करो इन पर बाद अद्दा भाई वाह कपास्वारी की उस जमीन के लिए उन गरीबों के मोर्चे जुलुस की अगवाई की थी आपने उनको वहाँ पर पक्के घर मिलने चाहिए इस बात के लिए अंशन किया था आपने यहां तक कि आपके लोगों ने खन्ना बिल्दर्स के ऑफिस में जा करके तोड़ फोड़ की थी और आप यहां बैट करके खन्ना बिल्दर्स की दलाली कर रहे हैं मुझसे साइन करवा करे ला ले आ चलते अच्छा आफ आछा रहे नंसे अच्छा लगा पतमीश्री को यहां कि तेरी इमांदारी के लिए इमांदार है ने आप इमान्दार इमान्दार अभी देख लेतें तुम्हारी इमान्दारी को तुम जैसे लोकों को तोड़ने का तरीका है मेरे पास ब्राजन लेया जिंदा है जिंदा चाहिए न तुझको ददा भाई यह ठीक नहीं है क्या भी गड़ायर मेरे तुम्हारा अबे चुप पालतुका टेम नहीं है मेरे पास बच्चा चाहिए जिंदा चाहिए साले तुकड़े देदूंगा लटका लेना घर में इमान्दारी की खुटियों बर कि चलो साइन करो सारा काम रुका हुआ है मेरा साइन करो देशाय साब आईये ददभाई ओफिस का नक्षा ही बदला हुआ है इंटिरियर करवाया लगता है थोड़ाबा चेंज यह लिए काम तो पक्का है काम तो हम पक्का ही करते हैं वरना हाथ ही नहीं डाते हैं यह लिए ददभाई पूरे पांच पेटी हैं रका में गिनवाली जी गिनवाली जी मतलब यह कोई डील है कोई स्वादे बाजी है हमारे बीच फिर भी दद्दा पैसे का मामला है तलाली थोड़ी करता हूं मैं आप लोगोंने समझा क्या है दोस्ती रिष्टे मैं तुमने कुछ कह दिया हमने कर दिया पैसों की जरूरत ही इ सब्सक्राइब देंगे आप क्यों देशाई ठीक है रहो ना मैं नहीं रद्दा ठीक है हाँ नंदी आप लोग इस सेलेक्शन में मेरा साथ दीजिए मैं रतन सेठी को ऐसी पटकनी दूंगा कि उसकी जिंदगी में सिर्फ दूंगा ही दूंगा रंग कहीं नजर नहीं आएगा हाँ सर्थ इस लांटेना इट ब्लूंस थूरट दी एर एक्सेट दूरिंग दूंसोंस सब्लीज कम फ़रगा सर्थ रिस दूब्लोंगों ब्ला थूंगा कमाल रंगों का इतना हुब्सूरत् गूम अज़ एक निकनेम भी है इसको फारबॉल भी कहते हैं यब ये पूरी तरह से खिल जाता है तो ये आख के गोली की तरह से दिखता है इससे क्रिस्मिस पर प्रेजेंट किया जाता है इसलिए इसको किस्मिस फ्लावर भी कहते हैं भया आप लोग साब खामुश क्यों है मैं गलत तो नहीं हूं ना नो सर्य यो राइट सर्य लेवली गलत लग गया रहा इट्स ब्यूटिफुल फाइरबॉल केंपेंड प्लैनिंग अच्छी लगी मुझे हमने तो एप्रूवल दे दिया है लेकिन पार्टी ये बजट एप्रूव नहीं करेगी अपने परसनल एरिजमेंट क्या है सर्क खत्री और गुलाती की ओर से भी कोई ठीक जवाब नहीं आया इन लोगों ने अपनी ट्रेनिंग क्याम के लिए भी अपना वादा पुरा नहीं किया है सर्फ सिठी साफ ये लोग पिछली दो मीटिंगों में भी गायब थे इनकी देखार देखी शार कपाड़े में भी कुछ खिचिड़ी भग रही है अब बहुत जल्दी उतावले हो जाते हैं भाई वो लोग हम पर पैस पैसा लगाएंगे कि क्या है कि जब कोई आदमी किसी दंदे में पैसा लगाता है तो वो इस पैसे की सुरक्षा भी देखता है आप उनको आज ही मड़ा लेंड वाले बंगले पर बुलवाईए मैं उनसे बात करूंगा सेटी साब इस एलेक्षन में पहले जैसे बात नहीं रही दद्दा भाई की गुंडागर्दी ने शेहर का महौल बदल दिया है पटेल साब ठीक है रहे हैं हमारे कई सपोर्टर्स दद्दा भाई के साथ मिल चुके हैं इसना कुछ मेरी जानकारी में भी आया है लेकिन आप अब लोग तो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे मैं पहली बार दुछा बन रहा हूं कि चुनाव और हथ्यार की तालमिल को मैं अच्छी तरह से समझता हूं बाबुरा जे तरह देखें कुट्टी बावा है दराबाद से लोटा है कि अपना एकिश डील में गडवर नहीं काम में डाउट नहीं माई जो बोला मतलब वही होना मर्डर का स्पार्ट टाइम और मर्डर का टाइप टाइप मतलब ब्लाइंड मर्डर कोई देखना नहीं जो मर्डर पब्लिक के बीच तुम्हारा जैसा डिमेंड वैसा ही छोना रही पैसे की बाद आदमी का एक लाग पकड़ कर चलो पोलिस का उपर का लफड़ा सब मेरा मेरा पैसे का काम मसूद देखता है तुम्हारा आदमी जो एक बार पैसे लेके आता है वो दुबारा नह दील करेगा काम क्या लगाने का है उसका इंफरमेशन 48 गंटे पहले मुझे चाहिए बोले तो दो दिन पहले पैसा जब जहां चाहिए जगा मैं सेलक करूंगा अभी तुम सेटी साब से मिलकर बात कर लेना इसका जवाब 24 गंटे में चाहिए अपने को अगर अपना डील न गली में गीर्दा प्रेस के निच्चे अपने गोड़ान में पहुंच जाना चाहिए उदर टोकन मिला इधर नारियल बांदा कि बोले तो मैं अपना मीटर डाउन करता हूँ मैं समझ गया तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारे पिताजी से मिलू और रिष्टे की बात करूँ वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड ब्रिलेंट आइटिया लेकिन मैडम आप ये भूल जाती हैं कि आपके पिताजी पुलिस कमिश्टर हैं और मैं एक अंड से पहले हैं कि मैं तुम्हें मिल चुकी हो फिर तुम बात आगे बढ़ा देना सिंपल मैं ये खत्रा नी उठा सकता इसमे कोई खत्रा नहीं है अगर प्यार करते हो तो हुसला भी रखो तुम्हें कल मेरे घर अनो होगा बस अलेकिन मैं आऊंग तुर किस काम के ले आऊंग सर बड़े बाबुने ये डायरी बेजिए आपके लिए सर कैसी डायरी है ये बाई ये मैंने मंगवाई है डाडी गैतरी की डायरी है डांस क्लास के नोट्स उतारने थे आच्छा अच्छा बैठो भई चाय बाई पी कर जाना ठीक है सर अरे बैठो अच्छा डाडी मैं चलती हूँ अरे बेटा लेकिन तुम तो साथ में चाय पी कर जाने वाली थी डाडी मेरी सब फ्रेंज इंतजार कर रही होंगी और ये कांता भी पता नहीं मेरी कहां चीजे रख देती है कुछ मिलता ही नहीं मुझे घर में क्या बात है कुछ परिशानों सा मैं नेम इस विजे सिंग एसाइ ट्रेडी बैच नंबर 26 कुछ दिनों के लिए चुटी चाहिए सर क्यों कोई खास बात है वो सर वो मेरी सगाई है सर तुम तो बग जल्दी में ती अब क्या वाँ तैड़ी मै मैंने सोचा कि मैं चाय पी ही लू कोई बात नहीं मिल जाएगी तुम चुटी कब है सगाई सर तारीक के लिए मां की चुठी आएगी और वैसे भी सर श्रात के बाद ही होगी अरे नहीं भाईया फोरण कर लो सगाई वैसे भी हम पुलिस वालों की शादी बड़े मुश्कि अच्चा आप आप आपने समझों अलों थे वालों मुझे करो अपको बड़ने करते अब को पात में फोर्ण लों को से नहीं दढ़ता बारो बारो मुझे अरे बात क्या है एलेक्शन होते हैं तलवार हमारी गर्दन पर लटकती है सेथी के आदमी है पैसे मागे होंगे अब तुम्हीं बताओ कोई पैसे दे तो कब तुट दे कि आख करते हों रुज़ बादार में बंडर करो मेरा सेड़ी साब करना महर बढ़ जाएगा अरे तब इस बता होंने घर बार भुला भी मानस दस दस कला काम करें छे को ना माटे हैं आमने माटे हैं आप एक काम कीजिए आप मेरे साथ चलिए रिपोर्ट करते हैं तुमको पै थीक है इन्होंने प्रोलिस को बोलना चीए था ये इनकी गलती है लेकिन अब जो कुछ हुआ है वो आपके सामने कुछ गुंड़े इसकी दुकान में गुषके इसका सर तोड़ देते अब आप रिपोर्ट दर्ज कीजे न ये क्या हो रहा है तू यहां क्या कर रहा है तारु आपकी तहरे अपनी मेहनत की कमें उनके कादमे में डाल देता मैं हो ठुपाशा वह मोट्टों तो मारी साथी जिबा जोड़ी करेश तरह अपनी साथ है साथ आपने कुछ लिखा नहीं न हमें किसी के किलाव कुछ नहीं लखवाने गाया पर आपू मारी वात तो चाल चाल निकालेंटी मेरी अनने दुकान मात अरू छेशूं बधी तो मारी कमानी छे अनने मारी कमानी उजे ने इच्छी स्थेने आपिस चालेंटी विजय एसाई ट्रेणी बैच नमबर प्रेंटी सिक्स सेंटे आरोन फील्ट ट्रेनिंग फॉर इलेक्शन ड्यूटी ओनली ओके बहुसते साब ने बुलाये तुम्हें पिर आगे क्या हुआ बोलो बोलो सर उस आदमी को वो लोग बहुत बुरी तरह मार रहे थे और जब मैं वहां पहुंचा तो वह सारी रिपोर्टिंग है मेरे पास है उदर तुम जवेरी बाजर में क्या कर रहा था है तुम्हेरा ड्यूटी साथ नमबर पुलिस टेशन में था ना क्या रहे है यह लपड़ा हुआ साड़े दस बज़े तुमको पुलिस चौकी में रिपोर्टिंग था साड़े नौ बज़े तुमको ड्यूटी पर होना चाहिए था कि ने फिर हमारे सीनियर बोसले सर्व यह कहते हैं कि क्या कहा उन्होंने यहीं न कि हर किसी को अपनी ड्यूटी की जगा होना चाहिए ठीकी तो का पोदीशन कामकाज एरिया यह सब डिवाइट के गये हैं बड सीनियर की बाद ठीक से सुनते नहीं हो यू आर अंडर ट्रेनिंग तुम्हें बहुत कुछ सीखना है समझना है एक ट्रेनी में जोश के साथ साथ ठैरा भी होना चाहिए हमें बहुत कुछ सीखना है समझना है बस यही बात है हर साथ की जुबान पर हर बात पर हां करो सल्यूट करो बस यही काम है हमारा डिसिप्लिन बोसले साथ आफिस में मुझे ड्यूटी समझा रहे थे और खुद शराब के नश्य में थे अरे तो ठीक है ना यार एलेक्शन के नजदीक आ रहा है बोसले साथ को काम का आज के इतना टेंशन है कि एक आथ में पी लिया होगा राना हमारे बोसले साथ का कहना है कि इलेक्शन के दौरान कुछ भी हो सकता है हमें मारा भी जा सकता है इसलिए अपनी जान बचाने के लिए हमें चौकी के अंदर दुबक कर बैठना चाहिए वाह हमें या दुबक कर बैठने के लिए बुलाए गया ना की लोगों की हिफास्थ के लिए विजे तु खुद को इतना परिशान क्यों कर रहा है 15 दिन अपने को यहां पर ठहरना है बस डिपार्टमेंट हम से क्या-क्या और कितना काम चाहता है वो हम करें पर कहां क्या-क्या सुधारेंगे हम और जब गुंड़े ही एलेक्शन लड़ रहे हैं तो जीतने के लिए कोई बटा थोड़े ही है आप दोनों कल सुबर सिद्धी विनाय का दर्शन कीजिए और गाठ पक्का कीजिए शास्री जी मेरे साथ 1,75,000 वोट हैं एक जंडे के नीचे इतने लोग लाने के लिए आपको तो पता है क्या कुछ करना पड़ता है गुपता मिल का ताला खुलवा कर अन्ना की यूनियन तुड़वाई मैंने अपने मोर्चे पर गोलियां चलवा कर चार आदमी मरवाए डियस पी रावत का ट्रांसफर करवाया पांच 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 लाग का खर्चा आया सावन्त तुम्हें हमसे कितना चाहिए वो बताओ दद्दा भय मैं आपको सपोर्ट करने का बीस लाख रुपया लूँगा बीस लाख आपके लिए यह आफर एक दोस्त के लिए एक दोस्त का देखो सावन्त ऐसे मौके पर शास्त्री जी सावन्त तुम अपना पुराना टाइम भूल गए हैं वो टाइम तुम्हें याद नहीं रहा जब अन्ना के सामने मैंने तुम्हारी पगड़ी उछलने से बचाई थी नहीं याद रहा ना और आज आज तुम्हारी ओकाद बीस लाक की हो गई है बीस लाक मेरी योकाद क्या है मुझे मालूम है वो त्यारी दोस्ती थी कि मैं इधर बैठा था वरना सावन का टाइम आज किसी के इधर जाके बैटकर बात करने का नहीं है सावन के घर का रास्ता है पता है सबको आपने बात बिगार दी तैस लाक में तोड़ सकते थे इसको शेसली जी क्या करता उसके पाम पकरता कि इसकी नत होतरवाई के बीच लाक रुपए जादा नहीं है यह बात मैं पहले कह दिती राजा साब को पूछो उनसे अब होगा प्यासुका निजाम यह पर साले हांदी चढ़ा कर मुर्गी तलाश ने निकलते हैं अब यह रतन सेटी चुगएगा लफग लेगा कि कहा है साबन तुम्हें कसे हाथ आप इतने जल्दी आगे बरे आए ना मी खर मंजे बाहर तुम्हाले रिसीव कर ले ओ सौरे आए अरे अरे विडिया सर्ख बाल सा का करतो तु असा नाय कराएचा काय आएचा अशिर्वादत सर्वस्वारे अखिवत रस्तोस ना वाला अरे अरे काय आए अमचा सो भागे आए कि तुम्हें अमचा घरी आला था कि तुम्हें भाया कहेंगे तुम्हें पुरा नहीं लग करती अले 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 काई दे आई नावा तुझ जा नाव संग बार क्या नाव संग कोड़ पुड़ गाय सावन कि बाबांचा फुट वाए कि है कि अच्छ कि अच्छ सावन्त मैं हैरान हूं तुमने मुझसे बीस लाक रोपे मांगे मेरा मतलब मैंने तुम्हारी किमत कुछ ज्यादा आंकी थी कि सावन्त हमारे गठबंदन की खवर बहार आने दो पैसे तुम्हें जब जैसे चाहिए बता देना मिल जाएंगे कि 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 मैं कुछ समझाने सेटी साब आप सावन्त को क्यों मरवाना जाते हैं वो तो आपको सपोर्ट कर रहा ना बावुरा आप कब सीखेंगे राजनीती में कभी कभी अपने सपोर्ट करने वाले को भी मरवाना पड़ता है इस एलेक्शन को अपने हक में घुमाने के लिए सावन्त को जाना ही होगा सेटी साब सावन्त बीस लाग का आदमी है मैं उसको मानने का दस लाग लोगा यह दस लाग सावन्त को मानने का नहीं सीजन का रिट है सीजन का रिट बोले तो बैंड बाज़ वाले का कमाने का टाइम शाध्री का टाइम गुंडे लोगों का कमाने का टाइम कोई छोड़ता है आप तो ये उल्टी बाद कर रहे हैं तुम बाबूराण जी अब बहुत जल्दी उतावले हो जाते हैं ये राव साब हमारे समझते नहीं, कम दामों में तो बाजार में जंग लगे हथियार मिलते हैं, आपने जो कहा हो हो जाएगा, हम इस काम की अहमियत को समझते, छोड़ो ये सब, जो जरूरी है वो पहले करो, भाबु राव समय ज्यादा नहीं है, पैसो कहते हैं जल्दी करो, ये अच्छा, दस लाग एक से नहीं मिल रहे हैं, तो दो दो के पांच लोग ढूड़ो, जो जाएगा, कैसे भी करो, ओके, हाँ, आएदन मुट्याब, हाँ, ठीक है, जादे, सावन को मानने का स्पार्ट, नाना चौक से एक किलोमेटर दूर होना चाहिए, काम बाजाने के बाद, तुम लोग पीछे के रस्ते से निकल जाओगे, विटल वाड़ी में एक नया चौके का इनाग्रेशन हुआता ना, नया चौकी का मतलब नया साब लोग, इधर एक पोलिस वाला मुली का पत्ता सोंग ले, तो सारे डिपार्टमेंट को जुकाम लग जाता है, गोडोन में शाम से बात करने के बाद, काम का स्पार्ट लगाने का, सावंत कल ग्यारा बजे तीन बत्ती से गुजरने वाला है, सावंत सहब आप तो हमेशे सिटी सबका विरोध करते आये हो, फिर इस सेलेक्शन में उन्हें सपोर्ट क्यों कर रहे हो, यह तो विचार मिलने की बात है, कल तक नहीं मिलते थे, फिर मैं एक बात मानता हूँ, काम जनता के लिए होना चाहिए, देश के लिए होना चाहिए, फिर वो किसी के साथ भी हो, सावन सहब, शेहर के जिस तरह के हालात है, हर नेता ने एक सिक्योर्टी गार्ड रखा है, पर आपने, हाँ मैं जानता हूँ, आज गुंडा गर्दी बढ़ गई, लेकिन इतना भी नहीं कि कोई सावन को गोली मार दे, हाँ डुटी कहा लगी हुई है, परता नहीं, आज दो बजे हैट कोईटर रिपोर्ट करना है, हाँ! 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 अज गुपरों कोईप्वर神 कोईप्वर स्धना है? कि बढ़ेख्वर प्कारों कोईप्वर कोईप्वरा है जब़! कि लेफ्ट सेट लेफ्ट लेफ्ट कि लेफ्ट सावन साप का मडर हो गया है चेमबूर नाके के पास और साथ नमबर चौकी पे एक सहाप को भी उड़ाया है इन लोगों ने ताथ नमबर चौकी पे तो विजय था राधन के घंगयोग से बालो, क्ली तो राष नमबर राधन की दौकी गर्द बालो, प्लीग से रख़ि को प्लीख एक लिप दूरीक प्लीख प्लीख ट्रीक पारीक पारे यान nota राधन के लोड़ को है अ यॉद विज канार जोड़ टू रूओ तो प्लीख Ayस अबालें झाल भ्याल प्गूल लिट में वे ल उना में, मैं जूएरा है आपको यारा एप रगुवंची रणा ये इंस्पेक्टर रगुवंची मैं जे जवेरी बाजार पुली स्टेशन में मिला था उन कोनिया के साथ ता ही ये विजय विजय तू चल्ल ये विजय चल्लिया निकल चल तूह आए उसे क्योंकि वो उन खूनियों में शामिल था अगर गोली नहीं मारता तो क्या जाने देता हुआ ठीक है वो खूनी था तूने उसे गोली मारी बस विजा यह रगवणशी की बात नहीं है इस शूट आउट में चार लोग मारे गए और यह लोग मर्दूर नेत सावन का खून करके भाग रहे थे जिस ट्राफिक इंस्पेक्टर को इन्होंने चौकी पर मारा है वो चेंबूर से उन लोगों के पीछे लगा हुआ था पर यह सावन तो इस सेलेक्शन में रतन से ठीक हो सपोर्ट कर रहा था अले अब यह भी दो दिन पहले आकबारों में खाबर जबी थी है मुझे तो यह सारा का सारा पॉलिटिकल गेम लग रहा है हम लोगों को सोच समझ के कदम उठाना चाहिए अले हम लोगों को कदम उठाने की जरुवत ही क्या है विजय तेरी ड्यूटी उस चौकी पर थी क्या नहीं बस तू इस पूरे शूट आउट में था ही नहीं यह बात की बात है कि कोई गवाज सामने आये जिसने तुझे रग्वंशी को मारते विद देखा हूँ कि राना ठीक क्या रहा है वैसे भी ऐसे मामले में दवाई देने के लिए कोई खड़ा नहीं होता अगर किसी चौकी के ड्यूटी रिजिस्टर पर इसके साइन है क्या क्या जवाब देखा जवाब है ने इनके पास यही कि आप ड्यूटी की देखें पर नहीं थे और पूर अगरी ड्यूटी चो की नंबर 13 पर दिखा दी है इन चार गंटों में तुम इंस्पेक्टर सोलंकी के साथ रेड पर थे हाँ कि विजय में तुम्हें इस घेरे से निकाल लूँगा बस तुम खुद में काबू रखो मैंने मांदर देव फस का भूत तुम्हारे सर चड़ा देखा है जब तक सूरत चांद रहेगा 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 पहन चुअ है कि मैंद सब्छाल अपने हाप को कि अभिस कि नो को सैने के लावा रास्टा आए के माले जुआ है कि ये अदर आगे यह जा इन्ना को, सोड़ों दिया मला, सोड़ों दिया, सोड़ों जी, चलो, चलो बेह, चलो, चलो, समालों प्याको, चलो, चलो रुक जाओ ददे, रुक जाओ, हाथ मत लगाना भाई को, ले तुमारी नाटक बजी, अब लाँ नहीं चलेगी, एक तो भाई को मरवा दिया, और अब उसकी लाश को कंदा देने आये हो, ए भाई, ए दोस्त, ऐसे मौके बही अच्छा नहीं लगता, यह ठीक नहीं है, क्या ठीक नहीं है, सेटी साब खून खौल रहा है हमारा, हमारा अदमी गया है ना हमारा, हाँ, इसने मरवाय सावन साब को, और अब चलाया है लाश पर फूल चड़ाने, जोधरी, जोधरी, मैं आपना हो कि दोख को समझता हूँ, लिकन ऐसे मौके पर, आप लोग जैसा कर रहे हो, वो ठीक नहीं है, रिष्टे, नाते, दोस्ती, दुश्मनी, ये सब तो इंसान के जीदेजी होते हैं, जोधरी, सावंद कहां है, ये तो शरीर है, मिट्टी कहा, पार्थेव शरीर, एक शरीर पर, किसी को फूल चड़ाने से नहीं रोखते, आए ददाबाए, चलिए, जब तक सूरत चांद रहेगा, सावंद तेरा नाम रहेगा, जब तक सूरत चांद रहेगा, सावंद तेरा नाम रहेगा, जब तक सूरत चांद रहेगा, बहुत अच्छा खेल खेल हैं, तुने सेठी, सावंद को दुनिया से उठाकर, तुने देड़ लाख वोट, अपनी जोली में टाल लिया, देड़ लाख? एक लाख पिचत्तर हजार दद्दा भाई अगर तुम्हारी पार्टी को सही वक्त पर अकल आ गई होती तो वो तुम्हें मेरे सामने ना खड़ा करती कम से कम तुम्हें ये शिकस्त तुना देखनी पड़ती बहुत अफसोस जनक है गुंडों के होसले इतने बुलंद हो चुके हैं कि अब वो सरे आम खुली सड़क पर जाब जिससे चाहें भूंदेंगे हमारे डिपार्टमेंट का खौफ उनके दिलों दिमाग से पूरी तरह से मिठ चुका है सर इस इलेक्षन में सावंद रदन सेठी को सपोर्ट कर रहा था इसलिए हो सकता है कि दद्दा ने उसे में इस तर तांडे इस पर कारवाई अभी हो रही है सावंद की मौत से हम किसी का नाम जोड़ नहीं सकते का तंडे साइब तब बहुत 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 रहे हैं आप इस केस को देख रहे हैं आप देखे कि आपको अपने साथ किन ऑफिसर्स की जरूरत है लेकिन मुझे इसकी प्रोग्रेस बहुत जल्दी चाहिए क्योंकि कल मैं दिल्ली निकल रहा हूं वहां से भी बॉलावे का फर्मान कभी भी जारी हो जाता है उनको हमारी प्राव्मिन से क्या लेना देना है वहां की मीटिंग में भी सावंद केस को लेकर सवाल जवाब होंगे डैडी आप ये फाइल लेके जा रहे हैं ना मैंने सजा के तोर पे घर पे गोबी के परोठे बनने पर पाबंदी डाल में घीका छोका बंद और ये धुनों सजाएं साथ साथ चलेंगी ठीक है ठीक है मुझे मंजूर है लेकिन तुमने वो डांस क्लास वाले नोट्स तो उतार लिए ना वो डाइरी वो बड़े वाबु से कहना कि विजय को जो छुटी चाहिए ना वो उसे दे दे सगाई के लिए हम भी कुछ खबर रखते हैं पैसे लड़का अच्छा अगर रगुवंसी ने हवलदार को गोली मारी तो फिर रगुवंसी को किसने गोली मारी इस काम में एक तमंचे वाला साब और होना चाहिए हर महाबारत में एक अर्जुन सर उटाता है अपने को अपनी महाबारत में कोई अर्जुन नहीं चाहिए हमें चल्वित पॉष्ट है देखिए मैं पांड़े साम से बात कर सकता हूं अगर नहीं कुछ नहीं अगर गधा सुनिया पांगल हो तुमखर ना बन कर दिया तुम्हार सिपागता है तो में क्या लगता है कि बाद तुम पांड़े को बताओगे तो डिपार्टमेंट में किसी को पता नहीं जलेगा आज ये सावन का किस्सा इस इलेक्षन में रतन सेठी के हारने और जीतने का बुद्धा बना हुआ है हमारे डिपार्टमेंट जो लोग उनके लिए काम करते है उन्होंने अपने कान खड़े कर रखे हैं सूंग रहे हैं वो लोग अगर उन्हें जरा भी भनक मिलेगी कि इस मामले के एक खड़ी तुम भी हो तो पीस दिया जाओगे हां और तुम हो क्या हां क्या हो तुम तब इस तरसाब खुद नहीं चाहते कि ये केस खुले खुद क और तुम आत्मा जमीर और सच्चाई की बात कर रहे हो हुआ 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 है भुषले साहब है क्या आप पौन आप साहब वो भुषले साहब तो रदन सेटी के हां पर पार्टी में गए है यह ठीक नहीं हुआ सेटे साहब एक सच्छे पत्रगार के साथ आपका यह सलुक यह ठीक नहीं हुआ कवार जलो जड़ा चली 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 क्या मेर लीजिये कुछ नहीं हो आए कुछ नहीं हो आए चली चली आए आई इस पार्टी मेरा प्राइवेट पारटी है ना तो क्या करत पूछ लिया हमने स्रेटी साब से बस यही ना कि सावन की मौत से उने इलक्षन में फाइदा हो सकता है या नुकसान बस इतनी से बात कहल लिए सेटी साब ने मुझे कोशनी कोशनी कोशना सचे पितरकार को रून नहीं चाहिए आवाज बहुतार फैटरता कि जला मैं चलत प्रस वावर don't worry, I am alright किस्ण बुलाः था झाटा हूँ बेख संब मे दिए झार झाला अच्णल धुलने ता त हरका मचाने झाला झाला मेडिया परसंब इस ब्लड़ड़ी रतन सेजिस एंपर यह सर, यह रह राइ जोबरी गन्तोर था यह लाफ गाइट और आवेश येस सर आम रवतन सेघी अवल्दार जी जब पल उठाव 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 अगर आपको अपनी इज़त का ख्याल नहीं कोई बात नहीं कम से कम इस वर्दी का तो ख्याल किया था जो आपने पहन रखी हैं कौन है ये बिन बुलाए मैं मान की तरह चला आया काफी नाम सुना था आपका जन सेवा मंडल के उमीदवार रतन सेठी आपके गुंडे शहर में जन्दा की काफी सेवा था नाम विजे एसाइ ट्रेणी बैच नंबर 26 इलेक्शन में ड्यूटी लगी है वी आई जे ए वाई और हाँ यह नाम वियाद रखना क्योंकि यह नाम तुमारी कुण्ड़ी पलते है आई अअई अगरी कि आई और ट्रेनी आफिसर मैं रोड से जा रहा था तो एक औरत की चीख सुनाई दी मुझे मैंने देखा कि एक गुंड़ा एक औरत का मंगल सुत्र लेके भाग रहा है मुझे बड़ा गुस्सा आया सिधा उसे पकड़ा दो लपाठे लगा कि दिये साला औरत के गले पर हाथ ढालता है कि वह तो पबलिक आ गई जुनो मेरा गुस्सा तो हां हां बस करो बहुत हो गया एक चोटे मोटे गुंडे को पकड़ कर दो हाथ क्या जर्दी है समझो बहुत बड़ा तीर मार लिया और यह शर्ट देखो ची पता नहीं क्या लगा कर लाए उस पर चलो निकालो अरे शर्ट चेहरे में जाने आपके कैसा है ये असर देखा जो एक बार तो हटती नहीं नजर चेहरे में जाने आपके कैसा है ये असर देखा जो एक बार तो हटती नहीं नजर चेहरे में जाने आपके कैसा है ये असर ये पूल ये चांद सितारे तेरे हुस्त के रंग है सारे लहबूब मेरे दिद जैसा नहीं होगा नाशिक पैसा तू है सबसे हसी तू है सबसे जबा तू ना जाने ओ जाने जाना दिवाना करते यार को ऐसी तेरी उमर देखा जो एक बार तो हटती नहीं नजर हाँ छेहरे में जाने आपके कैसा है ये असर जाने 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 जो इश्क करे वो जाने क्यों बनते हैं दिल दिवाने देचैन हमेशा मन है कैसा ये निवाना पन है तेरे दाने करू मुला आते करू मेरी चाहता तू तह जाने तुम होश में नहीं हो मैं भी हूँ बेखवर देखा जो एक बार तो हटती नहीं नजर चहरे में जाने आपके कैसा है ये असर चलो भोसले सामने बुला है आत मत लगाओ चल रहा हूं चलो यही सवाल मैं आप से पूछना चाहता हूं कि आप वहां क्या कर रहे थे हमारे मांदार पुलिस ऑफिसर सडकों पे भून दिये जाते हैं और उनकी मौत का कुछ पता नहीं चलता और पता चलेगा भी कैसे क्योंकि जो लोग यह काम करते हैं आप उनके धर कशशाने नहींचे नहीं अभला पता है तो यह पिरू नहींट वीट्राइक सम्जैघ मैरी की हाथ वे, क्या दुटी सभजाएगा तुम उझे? एल चाल अभी घर जाए और अराफ़ के आजे आज़ आज़ अजे आज़ एडर, अरे रिजया हुँआज़ पोष्ले अगड़ा, तुम उझे अज़गा दूह ने कर दूछै ने के ज़गा मैं आरा है अल्या मत तेरी शाधी में आँगा तेरी को बोलते है हां आज यूजी समझा हूँ तेरी को ताले बोश्रे बोश्रे यह क्या हो रहा है यूनो दिस हेड़कॉर्टर मुझे मत समझाए है समिलाए अपने इस ट्रेनी को एक सीनियर रफिसर के साथ इस तरह पेश आता है तुम्हारा एक ट्रेनी मुझसे सबल करता है मुझसे सच्चाई क्या है वो मैं देख लूँगा ज़ो विजे ज़ो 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 त्या देख रहे हम देखो विजे फिलहाल इस बात को दबाना होगा तुम ज़जबाती होकर अपना मूँ नहीं खोलोगे वरना बात और बिगड़ जाएगी हमने दो पुलिस आफिसर खो दिये ये बात माने नहीं रखती है लेकिन सावंद के लिंग केस में एक पुलिस आफिसर इंड़ था खबर ये माने रखती है लोगों के लिए और प्रेस वाले तो ऐसी खबरों की ताक में रहते ही हैं और इस बात कर सबसे ज़्यादा उठाएगा रतन सेठी वो इस खबर को अपना हत्यार बना लेगा और हमारे पुलिस आफिसर जो अच्छा काम कर रहे हैं उनका यहां से तवाद्दक करवा देगा आप लोग मुझ पर भरोसा रखिए इस केस में मेरी पूरी दखल होगी और वक्त आने पर ये साबित कर दिया जाएगा कि रगुवन्शी एक शहीद की मौत नहीं बलके एक अपराधी की मौत मरा है सेठी साब सबक तो उसे मैं बहुत बड़ा दूँगा विजय के लिए फंदा तैयार करने में मुझे थोड़ा वक्ट चाहिए उदर चाओदरी साब सावन केस की फाइल पांड़े को थमाने के तैयारी कर रहा है और अगर ऐसे मौके पर विजय कुछ होता है न तो मेरी नौकरी भी जा सकती है इस सिपाही सच्चाई के लिए शहीत की होना चाहता है इस सच्चे सिपाही ने दो सच्चे सिपाही की मौत देखिये सडक पर हमारे आद्मियों ने जब साथ नंबर चौकी पर ट्राफिक इंस्पेक्टर को उड़ाया वहाँ हवलदार हरी सिंग और विजय था इन दोनों ने ही हमारे आद्मियों का काउंटर लगाया सौकी से थोड़ी दूर पर रगवनसी गाड़ी से गिरा उसके बाद इन दोनों ने कलेना स्पार्ट पर रगवनसी को गिरा जहां हरी सिंग को रगवनसी ने गोली मारी और रगवनसी को विजय ने इससे पहले बात और बड़े उसका काम लगा देना चाहिए कुट्टिया बस से मारने के लिए तुम्हारे हथियार की ज़रूरत नहीं है उसने खुद अपनी घर्दन कानून के फंदे में डाल दी है वहसले फंदा तयार है बस काट कस्नी है तुम्हें यह तो विज़े हैं और इसके पीछे पुलिस कर दो हम अरो यह जाय क्या सब्सक्राइब आरो यह जाय नातक है है क्या क्या से यह जाय करते आताया कंवत्दा आपणके क्रतभ स्थ यह ज़िए ज़्दाव कर दो कर दो करत आरत डो ृ फिरल न डान वन हुआ उ हो आया मुद्ट रिधामृ प्रदेन कि उन्सक्राइबो कहा उलुए simply आदे उन्सक्राइबे है धिरवाँ कि और ऑन शॉआ मुद एया चुरदन सू टोलुए तै उन्स भैसी सा मुद ह Var ते गर एपूर में यहेता हिए! फ़िए जलारी, फ़िए खोचे! यह स्ट्टार्ड़! भॉस्ले साओ! भॉस्ले! विएम से! पुलिस अकैडमिक एक जवान ने पुलिस के ही कुछ लोगों पर गोलिया चला दी इस जवान ने जिसका नाम विजय सिंग है अपने सीनियर आफिसर की रिवॉल्वर छीन कर ट्यूटी पर तैनाद दूसरे पुलिस कर्मयों पर हमला बोल दिया इस घटना में दो लोगों की जान गई है पुलिस का कहना है कि विजय सिंग नशीली दवाओं का आधी है और पिछले दिनों यूनियन के नेदा सावंत की हत्या में भी इसका हाथ हो सकता है क्या कर रह nuclear थो थोता है short मेरे बेटे की चीजे क्यों उटाई जा रही है और मेरे बेटा किया कर रहे है तुम लोग ऐसा क्या किया है उसने कौशा करता एक हुं कि उसने त्वीं कर सकता है उसके साथ कुछ गलत हो रहा है वह खूल नहीं कर सकता शकल से तो खूनी तूम लग रहे हो तूम क्या समझते हो आसनी से यकिन कर लूगी मैं कि मेरे बेटे ने खून किया है भाइस आप देखे न ये क्या हो गया ये कह रहे हैं कि मेरे विजाई नशा करता है मेरे विजाई ने खून किया है आप भी बताईए आरे हमने तो इसे पुलिस में डाला था फिर वो कूने कैसे हो सकता है बताईए ना ये कहा ने जा रहे हो ये किया हुआ साब आप आप कुछ बताने वाले थे तहां है मेरे बेटा मुझे उससे मिलने क्यों नहीं दिया जा रहा है साब साब आप कह रहे थे कि पंडे साब से आपकी कोई बात होने वाली है हुई कोई बात सिंग साब मैं भी इसी कुछीश में लगावा हूं आप तसली रखी प्लीज तसली रखूं क्या बात कर रहे हैं आप साब अरे मैं बाप हूं उसका क्या गुजर रही है मेरे दिल पर इस मेरे बेट्रे को मिला दीजी मुझसे बस आसान समझते हैं आप आप जानते हैं क्या चार शीट लगी विजय पे खुद पांडे साब नहीं मिल पाए उससे अब तक उन्हें भी स्पेशल परमेशन चाहिए मुलाकात के लिए विजय तुमारी चार शीट क्या है और सच्चाई क्या है ये मैं अच्छी तरह से समझता हूं और ये सच्चाई सच्चाई की बात मत कीजेगा, सर, सच्चाई की बात मत कीजेगा, आपकी सच्चाई ने मेरी जिंदगी पलड़ती है, अगर आपने मुझे सच्चाई का पाटना पढ़ा है, तो आज मैं या ना होता, आपने ट्रेनिंग सेंटर में जिस सच्चाई को ताज पना रखा है, व गुन्डों की गुलामी कैसी की जाती वो सिखाते हैं, वो हमारी असल ट्रीनिंग है, रतन सिठी, दद्दा भाई जैसे लोग जिनकी देशियत चाहिए शेर में, उनका नाम तक नहीं पुलिस रिकॉर्ड में, उनके खिलाफ F.I.R धरज करने वाले आफिसरों के हाथ कामते है ये लोग लड़ेंगे एलेक्शन, ये चलाएंगा हमाना देश, गुन्डा करती का लाइसस दिदिया जाएगा इन लोगों को, और इनकी सिंक्यारिटी के लिए हम जैसे चार लोगों को तरनात करती है जाएगा उनके बंगले पर, लेकिन सुधार हो सकता है सर, सुधार हो स करो, पुलिस डेपार्टमेंट से तुम्हारा वास्ता पड़ा ही कितना है, मुश्किल से नौ महीने ही हुए हैं तुम्हें ट्रेनिंग लेते हुए, और तुम्हें अपने उपर इतना गुमान हो गया है, कि तुम अपने तरीके से कानून की बैचान बदल दोगे? देखो, जिन हालात मेंसे तुम गुजर रहे हो, ऐसे में अपने दिमाग और सोच पर काबू बाना बहुत मुश्किल है, ये बात में अच्छी तरह से समझता हूँ, और तुम्हारी नजरों में पूरी विवस्ता ने अपनी पैचान बदल दी है, ये भी हो सकता है, लेकिन 22 साल होगे मुझे इस के अपार्टमेंट से जुड़े हुए, इस दोरान मैंने कोई बहुत बड़ा काम किया है, ऐसा मैं नहीं कहता, लेकिन आज तक मैंने अपनी परती को बैमानी के दाग से बचा कर रखा है, शायद इसी लिए किसी की नजरों में गिरने के हालात नहीं अगर आज इनसाफ के लिए अगर तुम आतंग के रास्ते पर चलते हो, तो मैं अपनी ही नजरों में गिर जाऊंगा, विजए, तुम्हारे सवालों के जवाब मैं ढून लूँगा, मुझे थोड़ा सा वक्त दो, मैं इस शेहर में चुनाओ नहीं होने दूँगा, वो लोग जो तुम्हें इस हालत में लाने के जिम्मेदार हैं, कानून की ग्रफ्ट में होंगे, और अगर तुम मेरी थोड़ी सी भी इज़द करते हो, विजए, तो जो रास्ता तुमने चुना है, उस पर पदम रखने से पहले, मेरी हार का इंतजार करना, सर, अगर आप जीतेंगे, तो मुझे बात खुशी होगी, तुम ये ठीक नहीं कर रहे हो, पोजले, तुम विजए की जिन्दगी से ही नहीं, डिपार्ट्मेंट की इज़द से भी खिल रहे हो, मज़ाता है, ऐसे खिल खिलने में बहुत मज़ाता है, पुलिस का ये नौजवान, मेरे इस शौक के बारे में जानता नहीं था, आपने ट्रेनिंग देते हुए उसमें इतना जोज भर दिया था, कि वो अपना अच्छा बुरा समझना तक भूल गया था, अब भी वक्त है भोसले, मैं जानता हूँ विजय बहुत प्यावा है आपको, दिन रात ये बात आपको भी कम परिशा नहीं करी होगी कि विजय प्रताब भोसली की पकड़ में है, ये पकड़ और भी कस्ति जाएगी पांडे, अच्छा हो विजय से तुमारी मुलाकात हो गई, क्योंकि कोड के नए ओर्डर के हिसाब से, विजय के नजदी कब कोई भटक भी नहीं सकता, क्यों अब इजय सिंग्ग, यसा है ट्रेनी बैश नूबर ट्वेंटी सिक्स, क्राइम ब्रांच के लॉक अप में आराम कर रहा है हां? ड्योटी, सच्चाए, तुने कुभी सोचा था जिंगे में ऐसा कुछ होगा तेरे साथ? नए नए, अभी तो तेरी नसों में मुझे वो जहर उतारना है, जो तेरी चार्शिट में दिखाया है, नहीं पांडी साब, नहीं, मिसाल बनने के लिए हमने नहीं डाला था उसे इस नौकरी में, विज़े हमारा एकलौता बच्चा है पंडी साब, एकलौता बच्चा, हमारा सुक तो उसकी जिन्दगी में है, उसकी खुशी में है, हर माबाप की तरह हमारा भी बस इतना ही सपना था, कि गुशर बसर के लिए वो एक नौकरी से जुड़ जाए, और हमारे जीते जी उसका घर बस जाए बस, तो फिर आपने उसे पुलिस में क्यों डाला, क्या समझते हैं आप पुलिस की नौकरी को, पुलिस की नौकरी सिरफ गुशर बसर का जरिया नहीं है, पुलिस का जवान दूसरे की जानमाल की हिफादत के लिए अपनी जान तरक दे देगा, ये कसम लेता है वो वर्दी पैंते वक्त, और मुझे खुशी है, कि विजे ने पुलिस की नौकरी और उसके फराइस को बहुभी समझ लिया है, ये पहला जवान है, जो अधूरी ट्रेनिंग लेकर भी पूरा सिपाई ही बन गया है, आपके बेटे की वज़र से कोई बहुत बड़ा परिवर्तन होगा सिंग साहब, जुर्म के दुनिया के लोगों को कानून की सही पैचान होगी, और कानून की देलीज्ट पर लगे कुछ दाग भी साफ होगे, कैस का मतलब कैसर, आप इन आफिसर्स की ट्रांसफर क्यों करना चाहते हैं, यही लोग इस शेहर को ठीक तरह से जानते हैं, समझते हैं सामन के इस पर हमारी मदद भी कर सकते हैं, मिस्टर भोसले, आप हमें सला दे रहे हैं या इन लोगों की वाकालत कर रहे हैं, मैं तो यह कह रहा हूँ कि नए लोगों को साथ लेकर मेरे लिए कुछ कर पाना बहुत मुश्किल होगा, आप की ही मुश्किल को आसान करने का रास्ता ढूंडा जा रहा है, येस, हां, सेंद गुप्त अपस्टेज, सावंत केस की सारी डीटेल्स मिस्टर पांडे को दे देजेए अब इस केस को इन्वेस्टेगेट मिस्टर Q 카arny करेंगे लेगन से उपपर के सारे लोगों की जिमिर政ory क है अब इस की सच्चाही सामने आकर ही रहेगी तो अब आप इस केस के सच्छाई खोलेंगे कि कुछ नहीं होगा पांडे साहब आपका करियर तबाह हो जाएगा हाँ भूसले हो सकता है कि इस तरह का नुकसान मुझे उठाना पड़े शायद मगर तुम्हारा हश्र तो वह होगा जो हर कानून के दलाल का होता है और उपर जो तुम्हारे बाप बैठे हुए है जिनकी बदौलत तुम्हे इतने भूल रहे हो उस वक्त वो भी तुम्हें अपनी ओलाद मानने से इंकार कर देंगे और ऐसा शायद नहीं होगा, ऐसा ही होगा बिल्कुल ठीक क्या रहे हैं आप लोग सावन का केस पांटे देखेंगा विजय सिंगा इस केस से कोई लेना देना नहीं है और विजय इक किस कई है कानून की हिवाज़त करने वाला गर कानून तोड़ता है तो उसका गुणा एक आम गुनेगार से बहुत बढ़ा है इस केस में विजय के साथ क्या होगा? एक क्याड़िक डिसिब्लिन तोड़ता है, ड्रग्ज लेता है, फिर ट्रेलिन के दौरान एक आफिसर का रिवाल्वर छीन कर गोड़ी चलाता है, एक आफिसर को मारता एक को जख्मी करता है, ऐसे क्रिमिनल के साथ क्या होना चाहिए? क्या इलसा इंगा? क्याज उत्तरा है, युक्तिमिज़ की जाए डिवाल्वर्ण कॉष्च क्या इंगा, एक तौर्ण कॉष्च अगर नहीं बैठा हूं मैं हर कोशिश कर रहा हूं लेकिन विजय को बाहर निकालना इतना असान काम नहीं है और चिस हाल में वो आज है उसके लिए किसी हद तक वो खुद भी जिम्मेदार है दैडी विजय बरी शाट आप यू जाट अपन लिसन तो बै इसी क्या प्रब्लम थी यू स्की रतन सेटी को उसके घर पर जाखर बारा उसने पुलिस हेड़कॉर्टर में जो हंगामा किया बोस्ले पर भी हाथ चोड़ उसने अरे एस जुस रहे हैं रहे जूत पर बोस्ले न पर बोले का रिवाल्वर लेकर उसमर फारिंग की उसने हां हो सकता इसमें भी कुछ जूट हो अगर इस जूट को साबित करने के लिए उसने छोड़ा ही क्या है बैठो तुम्हें तुम्हें इस बात का अंधाज़ा नहीं प्लीज आडी आड़ी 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 और काम काज के बारे में सरा भी समझ नहीं है मैं तो ये भी भूल गई थी क्या आप मेरे डाड़ी होने के अलावा और भी कुछ है डाड़ी आप विजय के लिए ऐसा कोई काम नहीं कीजिए जिससे आपकी करियर पर आ जाए मेरी सोरी डाड़ी अगर हम विजय की फेवर में कोई भी मूव लेते हैं तो इससे भोसले को और भी फायदा हो सकता है और चौदरी साहब भोसले ये सब इतनी आसानी से सिर्फ इसलिए कर पा रहा है कि वो कानून रौंद कर चल रहा है और हम कानून पाल कर क्यों क्यों पाल कर चल रहा है हम कानून को और हम पा क्या रहे हैं इसे पाल कर वो लोग जिनके सिगनेचर्स और ओर्डर्स पर ये कानून चल रहा है उनकी पाटीज में मौज मस्ती करने के लिए बोसले जैसे लोग होते और उनकी मीटिंग्स में शर्मिंदा होने के लिए मिस्टर पांडे, अपनी ड्यूटी के नाम पर इतने सालों से मैंने अपने हाथ बांदे सिर्फ गुलामी की है अपने फर्स के जिस एहसास को मैं परसों पहले दबा चुका था आज अपनी बेटी के दिल में मैंने उसी फर्स के लिए बड़ी सथ देखी मिस्टर पांडे, इलेक्शन के पाथ चीज़े और बदल जाएंगी और तब विजय को भचाना हमारे लिए और मुश्किल हो जाएगा हर मुश्किल का हल होता है जोद्री साहब एक बात तो तैय है सच्चाई और बुराई की जब भी भिरंत हुई है तम हमेशा बुराई नहीं तोड़ा है देशाई देखे बैसे मैं कर्स पर ले रहा हूं बतो भाई अब धंदा एक तम ठंडा चल रहा है मार्केट बहुत गिरा हुआ है चुला जलता है ना तेरे घर में बाल बच्चे सबकों पर भीग तो नहीं मांग रहे ना साले ये कंगाली मेरे लिए यही छाई है ना सेठी को जो दो लाग रों पर दिये वो के दर से निकला है है साला एलक्षन की हवा क्या बदली रंग बदल लिए तुम लोगों ने देखें ददा भाई मेरी प्रॉब्लम समझें आप कहें तो मैं पचास हजार अब में चुप आप लोग अखबार के इन सुर्खियों पर मत चाहिए मैंने कोई असस्टेट्मेंट नहीं दिया है यह सब राजनेति खेल चल रहा है मेरा जूटा ब्यान चपवा कर कोई फाइदा उठाना चाहता है सर क्या जूट है क्या सच है हमारी समझे तो बहार है शहर में गुंडा ताकते खुलकर अपना काम कर रही है और हमारा डिपार्टमेंट कुछ नहीं कर पा रहा है हमने सब देख लिया है उन लोगों ने विजय को फसाने में इतना वक्त नहीं लिया सर इस सिस्टम में एक बेकसूर आदमी के गरदन कस देना बहुत आसान है लेकिन उससे छुडाना बहुत मुश्किल तो फिर क्या किया जाए आप लोगी बताईए कैसे क्या किया जाए बताईए ना आप लोगों की सला की बदौलत रिटायर्मेंट से पहले शायद मेरे हाथों को बहुत बड़ा काम हो जाए बोलिये बोलो रवी बोलो राना कामत आप ही बोलिये इन हालात में मुझे और कमिश्नर साहब को क्या करना चाहिए आप लोग क्या समझते हैं बेकसूर विजे को एक अप्राधी का लेबल लगाकर पुलिस लॉक अप के अंदर डाल दिया गया ये बात मेरे लिए कोई गर्व की बात है एक सिपाही जिसे फर्ष के मायने समझा कर मैंने एक रास्ता दिखाया और वो उस रास्ते पर चलकर एक ऐसे भवर में फसकिया जहां उसकी जिन्दगी उसका कैरियर सब कुछ दाव पर लगा हुआ है विजे की इस हालत से तुम लोगों का तो सिरफ दिल दुखा है लेकिन यहां चोट सीधे मेरे पुर्षार्थ पर लगी है विजे को इस भामर से निकालने में अगर मैं नाकाम होता हूं तो इस नाकामी के दमगे को लगा कर जिन्दगी काटना मेरे लिए नहायत शर्मनाक ह कोगा झाल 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 झा हुआ है यह यह उटाओ, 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 कर दो, चलाओ! पहुल को! ओम हो!!! किसका अदमी है तू और किसका अदमी है भाई साले कुर्सी जन कल्यान के लिए कुर्सी चाहिए उदारसे ये क्या है पता है तुझे क्यानता है ये क्या है राश्टर का गोरव है ये हमारी इजथत और प्रतिष्ठा का प्रतीक है यह तिरंगा इसकी पहचान को कायम रखने के लिए लाखों शहीद हुए हैं इसके सम्मान में सर्च हुगते हैं और तुम जैसे लोगों ने गले का रुमाल बना दिया है इसे क्यों अवलदर निकाले इसके यह क्या करें हो यह ठीक नहीं है पांडे कि घल नहीं निकालो कमीज किकलो कि अधिक नहीं जिया पने एसरें कमे च्छाहत कराओं यह ठीक नहीं पांडे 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 सबके सामने जलील मत करो मुझे मैं करो मैं करो जल्दी करो अब इसके निकर निकालो पांडे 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 मुझे कोली मार दे मुझे कोली मार दे एंकांटर दिखाती मेरा निकर लाओ इसर इसना जल्दील मत कर मजे इसे बिना नाडे के निकर पैनाओ पांडे मुझे गोली मार दे गोली मार दे नाडे के साथ खुदकशी भी कर सकता है ये और ऐसे लोग हमारे लॉक अप में नहीं मरने चाहिए पांच अगस्ट को होने वाले लोगसबाद चुनाओ के लिए पूरी तैयारिया जोर पर हैं शहर में सुरक्षा के कड़े इंतिजाम कर दिये गए हैं पुलीस ने 40 समाजिक तत्वों को हिरासत में ले लिया है किसी भी अप्रिय घटने से निपटने के लिए शुरक्षा बलों की करीब 400 कमपणियां टैनाद कर दी गए हैं कुछ नहीं होगा, कोई फायदा नहीं होगा मैंने का ना, मैंने किसी को कोई पैसन नहीं दिये पैसे तो तो तुमने रतन सेठी को दिये हैं दो लाग रुपए इसका सबूत भी है हमारे पास मैं कह रहूं यह सब छूट है दद्दा ने मेरा नाम लेकर मुझे फसाया है क्योंकि एलेक्शन के खर्चा के लिए उससे मुझे से मोटी रख मांगी थी लेकिन मैंने साफ मना कर दिया मैंने किसी को कोई पैसे नहीं दिये यही सच है जिसे मैं बार-बार कहता रहूंगा देखो तुम्हें तो पता है कि कुछ लोगों को यह ठीक नहीं लगेगा कि तुम्हें पूश्टास के लिए हिरासत में रखा गया है कि मैं तो तुमारी भलाई के लिए कह रहा हूं सर यह है ठीक है शिंदे से कहो कि कमिशनर साथ के सिंगनेटर लेके मेरे पास वापिस तुम सच कब बोलोगे जब हमारी कारवाई बहुत आगे बढ़ चुकी होगी और जब तक तुम सच बोलोगे नहीं डिशाई मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं कि व्यान तो आपने लिख दिया हां तो क्या कह रहे थे आप किसी ठकर का नाम ले रहे थे ना हां हरीश ठकर दादर टिटी में कपड़े की दुकान है उसकी अच्छा तुमने जो नाम बताए हैं जिन्नोंने दो दो लाख रुपया रदन सेठी को दिया है वो है मैं खना ठकर दमानी मंजीद सिंग मंजीद सिंग नहीं परमजीद सिंग माही में आटोपाट्स की दुकाने उसकी और एक चेमबूर में पिट्रो पंबी है और तुमने जो दो लाख रुपय दिये थे वो सौसो के नोट थे एक ब्रीफ केस में शायद ग्रे कलरका था इस् आप फिक्र मत कीजिए डिसाई सहाब कोई परिशानी नहीं होगी इन चारों के बारे में डिटेस चाहिए जी सर तब ही अमरतन सेठी को ग्रेफतार कर सकते हैं तांडे और शर्मा को इस काम पर लगा दो और उनसे कहो के ग्यारा वज़े तक मुझे रिपोर्ट चाहिए ओक अलकुल साथ प्रतिशत वोट पड़े ओके सर यह सर ओके सर चलिए राज्य में लोकसवा की 26 सीटों के लिए हुए मतदान की मतगरणा शुरू हो गई है अब तक की मिली सूजना के मुदाविक जन सेवा मंडल के उमीदवार स्री रतन सेठी करीब 25,000 मतों से आगे हैं बोसले, भाई हम बंगले पर एक छोटा सा जश्न चाहते हैं और उसमें वो हमारा बबुया ना, जाबास, जोशीला, विजे सिंग हम बंगले पर उसकी महमान नवाजी करना चाहते हैं भाई उस बबुयों को हमारे बंगले पर लेकर आओ ना बोसले हमाने पर विर लेकर बंगले नवाजी करना मान नवाजी करना डड़ा हैं क्रोपोषा इन ये जो झालब चाहते हैं पर लेकर ले विरसे लिया से लिए उस वोड़ार हैं आखों में पहला ये कछरा तूटा तूटा तेरा गजरा विखरी पायल जुम का कंगना तेरे साथ किया क्या विख concept हाईर आत्यमोरे जैया ले पक्रणे कला एंग हीरे माई हाले ते फिर उंगले दबाई आहिरे माई हाई रखम और साइन पकड़ कलाई आहिरे माई हाले ते फिर उंगले दबाई आहिरे माई पहले पहले मेरी हुई थी विदाई दुलहन बन में घर को आई किसे करती दुहाई आहिरे माई हावे रत मुर साइन पकड कलाई आहिरे माई हाले से फिर उंगली दबाई आहिरे माई इक तो सर्दी उस पे साइयां बड़ा पे सर्दी सारी सारी रेंकी अपनी ही मर जी हाई इतनो सर्दी उस पे साइयां बड़ा पे करती सारी सारी रेंकी अपनी ही मर जी सारी सारी रेंकी अपनी ही मर जी हाई दुखती हैं अब तक मेरे कलाई आहिरे माई आहिरे माई राख्ट मुर साइन पकड़ कलाई आहिरे माई होले से फिर उंगली दबाई आहिरे माई धीरे धीरे प्यार की चाहत उसने जगाई रोक सकीना खुद को बाहु में समाई ओ धीरे धीरे प्यार की चाहत उसने जगाई रोक सकीना खुद को बाहु में समाई रोक सकीना खुद को बाहु में समाई फीच गई गर्मी से रजाए आहिरे माई हाए राख्ट मुर साइन पकड़ कलाई आहिरे माई हाले से फिर उंगली दबाई आहिरे माई पहल पहल मेरी हुई की विदाई दुलहन बन में घर को आई किसे करते तुहाई आहिरे माई राख्ट मुर साइन पकड़ कलाई आहिरे माई हाले से फिर उंगली दबाई आहिरे माई अरे नए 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 यह तो बहुत ज्यादा है अरे उठाओ भई इसे उठाओ काईसा लग रहा है यह जो कुछ हो रहा है काईसा लग रहा है यू पास्टर्ड सेट्टी साथ इसके जैसा एक और कड़क आफिसर मिलाता हैदराबाद में कुछ सुनता समस्ता नहीं था उसका काम लगाने के बाद उसका रिकाड खोला तो पता चला कि वो दो बाप काता डबल स्ट्रॉंग तेरे साथ भी आइस राइचे क्या कुछ के चलो मुझे चलो चलो क्युर मोँ बाई मुझे य। प्याल छुण प्यख़ँ क्युण विजय सिंग वियाई जेवाई ए नाम मेरी कुंडली बदलने वाला था ना मेरा नाम तो सुनाई है रतन सेथी र-A-A-T-A-N मैं डेबल ए ही लिखता हूँ रने तु कानन का एक इमानदार सिपाही है ना मुझे अफसोस है कि कानुन के रजिस्टर में तुम्हारी मौत खुद्खुशी के नाम से तर्श की जाएगी समझाना नहीं गुपता यासन अजदिक जो हस्पिटल है वहां तक पहुंशने के लिए बीस मिनिट लगते हैं अगर तो हॉस्पिटल पहुंशता है तो बच भी सकता है मगर हमारे लोग तुमको यहां से ले जाकर सीधा क्राइम ब्रांच के लॉकप में डालेंगे हुँँँए उठ्वा रे सायवाला उठ्वा अशावाश हुआ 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 कि एलेक्शन तो जीच जाएगा सिर्धी मगर अपने जीतने की ख़बर नहीं सुन पाएगा तू हर ख़बर आने से पहले तू तुदिया छोड़ चुका होगा कि पीचा करो कि एलेक्शन आने तू तू झाएगा कि एलेक्शन गुदिया था हुआ रहा मुलिया कि एलेक्शन पुदिया हम पूर्णी है पूर्ण करते हैं आप अरे क्या है क्या यह सब्सक्राइब कर दो एक दूटा है तो अरे क्या है क्या है चाला कैसा लगता है सुनके कैसे हुआ होगा यह सब उनके पास कुछ ज्यादा स्वांग हतिया रहें अपने से कि सिद्धी की महत्रे और सारगुपता बुसले साब काम बताओ बुसले साब काम बताओ काम बताया काम हो गया है हलो हलो साथ हाँ है साहिब आपके लिए फोन है कि अलो पाड़े साब विजे ने अपने हाग की नस काट लिए कि क्या हां सर वह अपलो हॉस्पिटल में है है कि विजे है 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 मैं सब जान गए हूँ मुझे सब कुछ पता चल गया है इन लोगों ने मेरे साथ बहुत चल किया है तेरे पिता जी ने ये रोमा ने इन लोगों ने बहुत कुछ चुपाया है मुससे देखो तो ये पेटा भेजा था हमने नौकरी के लिए कैसा पूल सा चेहरा था मेरे बच्चे का मेरे बच्चे को क्या बना दिया इन लोगों ने देखो रेवती तुम नहीं अब मुझे कोई दिलासा नहीं चाहिए मैं मजबूत हूँ ये बात अपने दिमाग में अच्छी तरह से डाल लीजे विजय के पिताजी मेरे बेटे को कुछ नहीं होगा ये नहीं मरेगा मेरा बेटा मरेगा नहीं अभी तो इसे बहुत कुछ करना है जिन लोगों ने इसकी ऐसी हालत की है वो इसी शहर में है ना सबुसा हो शख़रफ आबी अभी तो इससे मेरे कलेजी की आंग ठंडी कर रही है अरी एसे कैसे मरेगा ये है ये क्या हो रहा है ये क्या हो रहा है ये क्या होरह alors ऩटे चाहिए यहां से खाओ आंज네ति क्या कर रही है अथे उसी सरा हो यहां से दलख़े के डिंसर शायरें दोक्टर जी प्लीज माथी कह रही है चाहिए मैं मरूंगा नहीं सब्सक्राइब और उसे कुछ धुनला भी दिख रहा था सब्सक्राइब अधे गंड़े में उसकी रिपोर्ट आजाएगी थैंक्यू डॉक्टर सर वीजे की मदर ने से बलड चढाने से मना कर दिया इसलिए उसकी हालत बिगल गई सर मगर उन्हें ऐसकी मदर बहुत गुस्से में थी और मगर वीजे निर्फी ने ऐसा करने क्यों दिया उससे तो समझना चाहिए था सर वीजे ने खुद नीडल अपनी हाज से निकाली थी मतलब यह के विजे ने भी खुण चड़ाने से मना कर दिया यह सर तो फिर सीटी स्कैन के लिए राजी कैसे हो गया कर दो कि अब दो कि डॉक्टर विजे काहा है सर फो विंडो वो पाइप के साहरे नीचे उतर गया यहां से भागने के लिए उसने यह सब ड्रामा रहता था यह लड़ाई लड़ने से कौन रोक रहा है तुझे अगर लड़ाई जीतनी है तो हर कदम सोच समझ कर रखना होगा विजे यहां मारा सामना सेठी और उनके गुंडों के साथ न बड़ को पर मुझे भागना नहीं है सामना करना उन सबका अरे सामना करेंगे कैसे हम उनका उनके हत्यारों के आगे सीना करते और मारे जाए हम क्यों मरें हमें मारना है विजे विजे जोश और उनमात को हत्यार बनाकर तो नहीं लड़ सकते हम इंसे इनके हत्यारों के जव हाथों में फॉलाद उतराया है, तो अत्यार भी हो जाएंगे. कि अत्यार प्राइब जाएंगे. हुआ हुआ कर दो बसले, मी आलोरे बाबा यह गोलिया मैं तेरे अंदर भी डाल सकता था लेकिन मैं तेरे चेहरे पर मौत के सन्नाटे से पहले का डर दिखना चाहता था समझे मौत दिखाए देरिये, बसले बसले, तुने कभी सोचा था तेरे साथ ऐसा होगा नहीं ना तुम जैसे का भला करना मैंने शुरू कर दिया है अलो, हाँ बॉल, ठीक है मैं अभी पहुंचता हूँ, विजय ने बसले को मार दिया ये पाग्या को बल गाड़ी निकालने के लिए सेटी साब के बंगले पर जाना है नमारा ही जाना था उससे बसले को मारा ही जाना था जो काम, जो फैसले दिमाग से नहीं जोश से किये जाते हैं उनके साथ ऐसा ही होता है राज जी के सभी राजनेतिक पार्टियों और निर्दलिय उमीद्वारों से जन सेवा मंदल के उमीद्वार, रतन सेथी, बड़त बनाए हुए हैं वो लोग कल्यान मंच के दद्दा भाई के मुकाबले 75,000 वोटों से आगे हैं जढे हैं हेलो पांडे साब कुछ आफिसर्स को लेकर सेठी के बंगले पर गये हैं उसे अरस्ट करने कहा है रतुन सेठी कहां चिपा हुआ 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 है वो वो बोलो वो पन्यल वाले फार्माउस में गया है वह पन्यल का फार्माउस कहा है वो हाईवे से लगा हुआ है खेड़ का हो कि आके रास्ता जाता ना बाहीं तरफ उदर हलो है हलो है यह विजे का फोन था तुम्हारी बेवकूभी से उससे फार्माउस का पता चल गया है सारी सर्व दिमाग खुला रखा करो जना जे यस सर व मत गणना के दूसरे चरण में भी जन सेवा मंदल की उमीदवार रतन सेठी एक लाग पच्छीस हजार वोटों से आगे है कर दो कर दो कर दो कर दो कि वो चोक्रे लोग बांबे से निकल चुके इधर आने के लिए उसी चौकी से घुजरना पड़ता है तुम पक्का बंदबस्त रखना उनमें से एक भी बचना नहीं चाहिए कुटी किनकर छे आठ लड़के हाथे आर लेकर शेहर में नंगा नाचते हैं और पर नाचते हैं नाचते शेहर छोड़ भी देते हैं और अमारी पूलिस आगे नागे पर हमारी वेलकम की पूरी तैयारी आओंगे हमें हाइवे छोड़ देना चाहिए तुम लोग खेड गाहां से होकर निकलो हम लोग रोट से आते हैं खिर अर्फटर्ण काुझ से पूरिए अर्फटर्ण के कि अचते हैं यहाँ लोग घ्ल्रेब्लाव थाव वाइश्टर्ण सेटी साब परेशान होने की जरुरत नहीं वो चोकरे लोग जैसे चोकी पर पहुंचेंगे सबका काम लग जाएगा उदर मैंने टाइगर फोर्स लगाया टाइगर फोर्स बोले तो ये मुंडी पर लगाया तो होल उदर इच ए अड़िया थाएगर रजति तराइगर एाइगर एे अldर एके दवोर्स ए वो प्रमक्राइगर नहीं पर लगाः चले राणिक बने घं excell得 रे रले हम पर रंटे रामक्राप मैं decided以前 लोग्यर ! जोल nep बोले सकती दोकी जगया ख सर्साँ करो चलो हुएँ पर चिहां अार्व добав एमार कि यह गेकंड़ दो आशिता गई भी यह डूढेँ दूढेँ नहीं घुर में घुलेए अची कोफेजर को तलेकरों के भार्वा साल जाना चुलेए जिलाओ पुच्पे गोरी, जिलाओ! तब चोटी जाओ! फटो देम, गपास्ट! हुपुच्पे गशिए टिरिफ। बलड़ेकर्स! अरे, का करेंव? छोटो! छोटो! अरे, को गोग हैं इस? का प्रो … अरे, हाट नो चोट हमार! तु जल अंदर! तु आंदर चल जाएं हाँ मुण। हाँ मुण। हाँ मुण। मुनु अलो का है मुनुмы! मुनुप है मुनुप है कि अअथ केचिए के दो दिए औ रहे केंवक जढ़ Moscow औा Pharise कաु़री आम कि अअई भगा, कि अँ़ हो आर। इतरी बड़ेगी आर चाल अल्ड का भू़ है प्रूबर नियुदे टे पोर लिए झाल तो अपूजे परेदार कोली आपूए आपूए ते लिंट आपूए रापूए ते रापिछ कोपूए नियुदे ला गापूए जो एापूए झाल अबता है, हम दो खिते हैंसे दोते हैं अबढे अछी को हैं, इस भी कोपूए ए कि यह एक सखम खाय हुए नौजवान का हाथ है सेठी यह जिसके गाल पर पड़ता है उसकी दुनिया घूम जाती है निशाना साधना तो दूर आखों को एक जगा ठिका कर देखने के लिए भी तुम्हें वक्त लगेगा मैंने कहा था ना सेठी अपनी जीत की खबर सुनने से पहले ही मैं तुझे खत्म करतूंगा निलेश नियूस बुलेटन का वक्त हो गया है कि श्री रतन सेठी दो लाग 25,000 वोटों से चुनाव जीत गये हैं उन्होंने लोक कल्यान मंच के श्री दद्दा भाई को हराया है गोल वारिक शेत्र से श्री रतन सेठी लगातार तीसरी बार विजयी हुए हैं लोक सभा के चुनाव के मदगरना का अंतिम दौर खत्म हुआ तुम जीत के विजे तुमने जो कहा था कर दिखाया मगर ये क्या तुम्हारे चेरे पर जीत की खुशी नहीं देख रहा हूँ मैं मुझे देखो मैं कैसे शर्मिन्दा हूँ अपनी हार पर नहीं सर मैं जीता नहीं हूँ मैं अपनी जीत तब मानता जब ये काम मैं कानून के हदों में रहकर एक सपाय की हैसियत से करता मैं खुश नहीं हूँ सर क्योंकि जो काम मेरे हाथों से हुआ है उससे आपको शर्मिन्दा होना पड़ा I'm sorry एक साजर उपर लिगे जा आप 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 पास रुको बेट रुड़ा रुको बेटा तेरे साथ अब तक जो हुआ और आगे जो कुछ भी होने वाला है मैं उसे समझना चाहता हूं पिता जी पांडे साहब मैं यह जानना चाहता हूं कि यह वैन सिपाईयों को ले जा रही है या मुझ्रिमों को कि इन जवानों की पहचान कुछ अलगी है सिंग साहब 22 दिनों तक इनके साथ चली हुई लड़ाईय और इससे निकले वे नतीजों ने हमारे सिस्टम के एक अलगी रूप को उजागर किया है करप्शन एक बिमारी जिससे मैं सिर्फ टैनियों तक ही मैसूस कर रहा था वो दरसल जड़ों तक पहुँझी हुई है और इन जवानों ने कुछ ऐसी ही जड़ों को काटने का नेक काम किया है इनका विद्रो हमारे बिगड़े हुए सिस्टम के लिए एक सही जवाब है ये इनकलाब की शुरुआत है किया है किया है सीप्टरण तेजर टुझाँ वह है वह बद़्टरण वह है कि अपश्टर तक जड़ारारे वित्स जड़ारे वाव लड़ी जोकर्स लड़ी जो से ऑड़ी अठी कर दो कर दो कर दो कर दो